जय हिंद दोस्तों। अभी हाल ही में नगर निगम चुनाव संपन्न हुआ है और रिज़ल्ट की घोषणा हो चुकी है। और अभी श्याम नंदन किशोर प्रसाद सर का कहना है, एक वीडियो देखा मैंने उनका, उसमें जिला प्रशासन से वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हाँ जिला में कुछ लोग ऐसे हैं जो जाति विशेष के नाम पर वो रैली निकाल रहे हैं और हिंदू सनातनी धर्म के भावनाओं को ठेस पहुंचा रहे हैं। तो मेरा एक सवाल पहले तो श्याम नंदन जी से है कि आपकी भावनाएँ उस दिन कहाँ थी जिस दिन जय सिया राम करते हुए लोग मस्जिदों से निकल रहे थे? कुछ उसमें असामाजिक तत्व थे जो गलत टिप्पणी दे रहे थे, कमेंटबाजी कर रहे थे। उस दिन आपकी भावनाएँ आहत नहीं हुई कि हाँ मुस्लिम समुदाय के लोगों को भी बुरा लग सकता है, उन पे इस तरह का कमेंटबाजी अगर पास होगा तो हाँ उधर से भी उग्र होंगे लोग तो फिर दंगा भड़क सकता है। उस दिन आपकी भावनाएँ आहत नहीं हुई? लेकिन आज कोई आ, मुस्लिम समुदाय के लोग मेयर बन जाते हैं, वो अपनी रैली निकालते हैं, नारे तकबीर अल्लाह अकबर का नारा लगाते हैं, तो आपकी भावनाएँ आहत हो रही हैं। हाँ ये मानता हूँ मैं, कुछ असामाजिक तत्व हर डिपार्टमेंट में, हर जाति के लोगों में है, लेकिन जिसको आप असामाजिक तत्व कह रहे हैं वो दिहाड़ी मजदूर होते हैं, पाँच सौ रुपये के भाड़ा पे आते हैं। वो आपके लिए आए या मेरे लिए आए या किसी के लिए भी आए, आप उनको जिस चीज़ के लिए लाते हैं वो अपना काम बखूबी ईमानदारी से करते हैं। आप भी अपना काम ईमानदारी से कीजिए ना, अपने काम तो ईमानदारी से करते नहीं हैं। आप जाति विशेष पर राजनीति करना शुरू कर देते हैं कि मैं हिंदू, वो मुसलमान, वो फलाना, वो ढिमकाना। अरे आप ऐसी राजनीति ही क्यों करते हैं? आपको राजनीति करना है तो विकास के मुद्दों पर बात करिए ना। आप शिक्षा शिक्षा पे बात कीजिए, आप स्कूल बनाने पे बात कीजिए ना, आप बेरोज़गारी ख़त्म करने पे बात कीजिए, आप अस्पताल बनाने पे बात कीजिए। हमारे शहर में सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि पानी जम जम जाता है, सड़क ऊंचा नहीं है, सड़क की बात कीजिए ना आप। जल जमाव से छुटकारा पाने के लिए अच्छे नाला, अच्छे कनेक्टिविटी की बात कीजिए ना आप। ये बातें तो नहीं होती आपसे, लेकिन हाँ जय सिया राम होता है। ये सब छोड़ दीजिए आप। आप मेयर पोस्ट के लिए लड़ाई कर रहे थे, आपका सोच ऐसा होना चाहिए कि हर समुदाय के लोगों के लिए प्यार होना चाहिए आपके दिल में। ऐसा नहीं कि किसी एक समाज के लिए, एक जाति विशेष के लिए आपके मन में आहत हो रहा है और दूसरे के लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। नहीं, ऐसा नहीं। हमारा इंडिया सेकुलर है। आप जय हिंद जय भारत का नारा लगवाइए, देखिए फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा, ना आपके तरफ से किसी को दिक्कत होगा, ना किसी और की तरफ से आपको दिक्कत होगा। मेरा ये वीडियो बनाने का मतलब ये नहीं कि मैं आपको कोई जवाब दे रहा हूँ या कोई सही मतलब आपको जो है ना कुछ कहने की कोशिश कर रहा हूँ, बट इतना रिक्वेस्ट ज़रूर कर रहा हूँ कि आप लोग जाति विशेष के नाम पे कोई भी राजनीति मत कीजिए। आप क्यों जय सिया राम पे राजनीति करते हैं? आप आइए ना, जय हिंद जय भारत पे राजनीति कीजिए ना, इंडिया के अखंड बनाइए। क्यों खंड खंड में करके बांटने की कोशिश कर रहे हैं? ये सब गलत है, ये सब छोड़ दीजिए, समझे? जय हिंद, शुक्रिया।